Welcome to my channel smart study Navodaya. जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल में आपको सिर्फ जवाहर नवोदय विद्यालय से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो जो है वो आपको एक दो महीने के अंदर बहुत सारे वीडियो जो है वो अपलोड किए जा चुके हैं, जिसमें जवाहर नवोदय विद्यालय मानसिक योग्यता परीक्षण, जवाहर नवोदय विद्यालय के भाषा परीक्षण और अंक गणित के जो है वो क्वेश्चन जो है वो सॉल्व किए गए हैं और बहुत सारे वीडियोज़ जो है वो अंक गणित का स्पेशली बनाया गया है और सारे वीडियो जो है आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि अब जो है वो रिवीजन चालू हो गया है। दो महीने बचे हुए हैं, मात्र दो महीने से कुछ दिन बचे हुए हैं, तो यही मान के चलिए कि दो महीना बचा हुआ है, आपको रिवीजन जो है वो तेज़ी से होनी चाहिए। तो रिवीजन के लिए स्पेशली जो है वो मैथ, क्योंकि देखिए मानसिक योग्यता परीक्षा और हिंदी में बहुत ज़्यादा रिवीजन की आवश्यकता नहीं होती, फिर भी आप रेगुलर उसको प्रैक्टिस करते रहिए। तो चलिए हम यहाँ पे दो हज़ार बीस का जो अंक गणित का क्वेश्चन है इसका सॉल्यूशन करते हैं, कैसे करके क्वेश्चन को बनाते हैं शॉर्टकट तरीके से और जल्दी जल्दी कैसे बना सकते हैं और सही तरीके से। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन जो है बोला गया है कि निम्न व्यंजक का निकटतम परिणाम क्या होगा। यहाँ पे आंसर जो है देख रहे हैं पॉइंट में नहीं है आंसर, कहने का मतलब हो गया कि आपको यहाँ पे पॉइंट में ऐसे मल्टीप्लाई कीजिए तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा, तो आप निकटतम बोला गया फोर्टी नाइन पॉइंट सिक्स है। यहाँ अगर पाँच या पाँच से ज़्यादा रहेगा तो उससे पहले क्या होता है एक प्लस हो जाता है, तो ये हो जाएगा पचास। देखिए पचास, और इसको हम क्या लिख सकते हैं दस। यहाँ पे देखिए पॉइंट के बाद पाँच से कम है इसलिए सात लिखेंगे। यहाँ पे पॉइंट के बाद पाँच से ज़्यादा है तो यहाँ पे तीस लिख दिए, और उसके बाद फिर यहाँ पे लिख सकते हैं पाँच और यहाँ पे लिख सकते हैं बीस। अब देखिए इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया पाँच सौ, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करने से कितना आता है पाँच सौ, और उसके बाद फिर हम लोग साथ है कि दो सौ दस इसको घटा देते हैं, दो सौ दस इसको घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका दो सौ नब्बे। दो सौ नब्बे में पाँच दो दस, एक सौ, ये हो गया बीस पच्चीस सौ होता है ना, तो सौ इसको हम घटा देते हैं तो कितना आ गया, ये आ गया आपका एक सौ नब्बे। देखिए ऑप्शन नंबर डी में एक सौ नब्बे है। इस तरह से आप शॉर्टकट वे में बनाइए, बहुत ज़्यादा आपको लॉन्ग करना नहीं है। ये सब जो आपका साइड पोर्शन दिखता है ये सब में भी आप पेंसिल से रफ कर सकते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में कि एक पार्क जो है वो पंद्रह सौ मीटर लंबी तथा सात सौ, ये तो पार्क है, मान के चलिए कि यह पार्क है, ठीक है। इस पा, ये पार्क पंद्रह सौ मीटर लंबा है और सात सौ पचास मीटर जो है वो क्या है चौड़ा है। इसमें क्या करें, एक साइकिल सवार इसको चार चक्कर लगाता है, ठीक है। चार चक्कर लगा रहा है तो चार चक्कर में कितने हो जाएंगे, इसको अगर ये करते हैं तो ये हो गया आपका साढ़े बस इतना मीटर हो गया। अब इसको क्या करते हैं, इतना मीटर हो गया। अब ये पूरा आपका एक चक्कर लगाने में होता है क्या, नहीं होता, ठीक है। तो एक चक्कर लगाना मतलब इसका आपको क्या निकालना होगा, परिमाप निकालना होगा। तो यहाँ पे देखिए परिमाप निकालने का जो सूत्र होता है वो सूत्र क्या होता है, पंद्रह सौ पंद्रह सौ, ये तो पंद्रह सौ पंद्रह सौ तीन हज़ार हो गया।
और यहाँ से यहाँ इसको अगर सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पंद्रह सौ, ठीक है, सात साढ़े सात सौ, यहाँ साढ़े सात सौ, तो ये हो गया पंद्रह सौ। अब फिर इसको हम लोग प्लस कर देंगे तो कितना हो जाता है, इतना आ रहा है, ठीक है। अब ये आ गया मीटर में, आपको इसको किसमें कन्वर्ट करना है, किलोमीटर में। तो यहाँ देखिए किलोमीटर है, आंसर घंटे में दिया हुआ, मतलब इसको जो है किलोमीटर में आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इसको आप एक हज़ार से अगर डिवाइड कर देते हैं तो दो जीरो दो जीरो कट गया, यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव मीटर आ गया, ठीक है। अब इसको क्या करना है, चार चक्कर लगाना है, तो यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, चार चक्कर में आ गया इतना दूरी। अब यहाँ पे दूरी आ गया, समय कितना दिया हुआ है, ये चाल दिया हुआ आपका फोर पॉइंट फाइव किलोमीटर, तो यहाँ पे दूरी बटा चाल फोर पॉइंट फाइव, तो ये और ये कट गया तो फोर आंसर आ गया आपका, देखिए, ठीक है, चार घंटे। देखिए यहाँ पे ऑप्शन है ना चार घंटे, बहुत ही आसानी से आप इसको बना सकते हैं। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर इसमें देखिए क्या बोला गया है, कुछ क्वेश्चन टफ होते हैं। देखिए ये दो क्वेश्चन ये सब चूँकि फाइव क्लास के बच्चे के लिए थोड़ा टफ क्वेश्चन है, ये सब एक दो चार क्वेश्चन आपका बिल्कुल ही एकदम बहुत ही टफ देंगे, हाईली लेवल का क्वेश्चन रहता है, वो आपको हर सेट में आपको मिलेगा ही मिलेगा, है ना। तो यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन है, यहाँ पे पक्षियों के एक झुंड के एक चार पर एक बटा चार पक्षी नदी के किनारे हैं, मान के चलिए कि नदी का किनारा है। उसके बाद फिर झुंड एक बटा पाँच भाग जो है वो कहाँ, झुंड के एक बटा पाँच भाग के पक्षी अपने घोंसले में है, एक बटा पाँच घोंसले में है, और उसके बाद फिर बाकी बच्चे जो हैं बाईस, है ना, वो क्या है, अब भोजन की तलाश में घूम रहे हैं, तो कितने पक्षी, तो कुल मान के चलिए कि कुल पक्षियों का आप एक्स मान के चलिए, आपको पक्षी नहीं पता है तो आप उसको क्या मान के चलिए, एक्स मान के चलिए। तो एक्स मान के चलिएगा तो क्या होगा कि एक्स का एक बटा चार मतलब ये, और प्लस फिर बोला गया है कि पूरा झुंड का एक बटा पाँच, फिर एक बटा पाँच, और फिर जो बाईस बचे हुए हैं, है ना, ये सबको अगर मिला दे तो कुल पक्षी हो जाएंगे। आपको पता है कि कुल पक्षी हमने एक्स माना है। अब ये इक्वेशन से रिलेटेड है, देखिए क्लास फाइव तक में इक्वेशन नहीं होता, class 6 में इक्वेशन होता है, तो आपको इक्वेशन का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर रखना पड़ेगा। इक्वेशन का आप video भी देख सकते हैं, इक्वेशन का video भी बना हुआ है, उसको आप देख सकते हैं। यहाँ पे जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो क्या करते हैं, इस एक्स को इधर ले आएंगे तो ये माइनस हो जाएगा, ये इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, ठीक है, ये प्लस में है, इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, x by four plus x by five, और इसको इधर ले जाते हैं और ये जो है ना इसको इधर कर देते हैं, तो ये माइनस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसको सॉल्व करते हैं, <clears throat> इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाएगा, ये हो गया आपका एलसीएम निकालते हैं इसका, तो आ गया बीस, चार पच्चीस बीस हो गया, और यहाँ हो गया पाँच एक्स, पाँच से इसको करते हैं, पाँच चौके बीस, फिर चार से ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ हो गया बीस एक्स, ठीक है, और इधर हो गया माइनस ट्वेंटी टू। अब देखिए पाँच चार नौ, ठीक है, नौ में बीस तो घटेगा नहीं, नौ में बीस घटता नहीं है, तो यहाँ पे हम लोग इंटीजर पढ़े होंगे, ठीक है, पूर्णांक। तो इस पूर्णांक में आप देखिए यहाँ पे माइनस माइनस नाइनटीन ही आ जाएगा, माइनस नाइनटीन ही जाएगा, और ये ट्वेंटी को उधर ले जाते हैं हम लोग माइनस ट्वेंटी, और फिर यहाँ पे आपका हो जाएगा सॉरी यहाँ पे माइनस इलेवन होगा ना, इलेवन होगा, और उसके बाद फिर आपका ये इधर चला जाता है तो ये आपका इंटू हो जाएगा, है ना, ये ट्वेंटी टू इधर है, और उसके बाद फिर जब एक्स को उधर ले जाएंगे तो ये डिवाइड में आ जाएगा minus twenty two into twenty by minus eleven, ये और ये कट गया दो बार में, तो बीस दूना कितना हो गया चालीस, ठीक है, बीस दूना चालीस। तो आपको यहाँ पे बोला गया है कि कितने घोंसले में, तो यहाँ पे दो घोंसले एक बटा चार है ना, एक बटा पाँच है। तो क्वेश्चन देखिए कितना ज़्यादा घुमाए हुए हैं, यहाँ पे ध्यान से समझिए आप, ठीक है। क्वेश्चन जो है वहाँ पे कितना ज़्यादा जो है वो घुमाए हुए हैं, यहाँ पे आप समझ रहे हैं किस तरह से कैसे क्वेश्चन को बना रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद फिर क्वेश्चन को जो है वो क्या, यहाँ पे देखिए एक बटा पाँच भाग, मतलब एक बटा पाँच गुना चालीस कर देते हैं, तो पाँच अट्ठे चालीस, मतलब आठ पक्षी जो होंगे क्या यहाँ पे घोंसले में इतना होंगे, ठीक है। चलिए फिर हम आते हैं, चलिए हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव में, ठीक है। यहाँ पे फोर्टी फाइव नहीं फोर्टी फोर में, देखिए फोर्टी थ्री तक तो हो गया, फोर्टी फाइव में आते हैं, ये सॉरी फोर्टी फोर में आते हैं। अमित ने एक मेज़ बारह सौ रुपये में ख़रीदा और मरम्मत में दो सौ रुपये व्यय किया, ठीक है। उसने फिर इसको सोलह सौ अस्सी में बेच दिया, तो अमित का प्रतिशत लाभ क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सोलह सौ अस्सी है ना, और बारह दो चौदह सौ, ठीक है। तो यहाँ पे आपका दो सौ अस्सी रुपये का उसको क्या हो गया, फ़ायदा हो गया। तो दो सौ अस्सी रुपये का फ़ायदा हो गया, कितना में फ़ायदा हो गया, चौदह सौ रुपये में। इसको आप प्रतिशत में चेंज कर दीजिए, दो जीरो दो जीरो कट गया, चौदह दूना अट्ठाईस हो गया, मतलब बीस प्रतिशत। देखिए बीस प्रतिशत आंसर है। तो शॉर्टकट भी कीजिए, बहुत ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं, बीस प्रतिशत लाभ हो गया, ठीक है। इसके बाद फिर देखिए आप क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव में एक वर्ग तथा एक आयत के परिमाप समान है, तो सबसे पहले एक वर्ग बना लीजिए और एक आयत बना लीजिए, ठीक है। ये बना लिए और दोनों का परिमाप समान है बोल रहा है, तो वर्ग का भुजा कितना है सोलह, तो आयत का लंबाई अट्ठारह, लंबाई कितना दिया हुआ है अट्ठारह है, तो इसका चौड़ाई कितना होगा ये आपको निकालना है। तो आपको पता है कि इसका परिमाप और इसका परिमाप दोनों बराबर है, तो सोलह अगर हम लोग करें सोलह चौके, इसका परिमाप निकालना तो चार गुना सोलह हो गया, मतलब सोलह चौके चौंसठ चौंसठ हो गया, ठीक है, चौंसठ हो गया। अब इसका फार्मूला चौंसठ मतलब इसका भी परिमाप चौंसठ हो गया। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे फार्मूला डालिए दो गुना लंबाई, लंबाई कितना अठारह है, चौड़ाई कितना है नहीं पता है, ठीक है। तो आपको ये निकालना है, तो क्या कर सकते हैं, ये दो को इधर ले जाएंगे अगर तो क्या हो जाएगा, अगर ये दो को इधर ले जाएंगे तो ये चौंसठ से डिवाइड हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा दो से दो तीन छः हो गया और दो दूना चार हो गया, ठीक है, बत्तीस। तो बत्तीस आ गया, दो को अगर इधर ले जाते हैं तो अब बच गया यहाँ पे अट्ठारह। तो क्या करते हैं देखिए चौड़ाई बराबर अठारह को इधर ले जाएंगे तो बत्तीस है इधर और इसमें अठारह घटा देते हैं, अठारह इसमें घटा देंगे तो ये कितना हो जाएगा बारह में आठ हो गया चार, और उसके बाद फिर आपका यहाँ पे ये चौदह, ठीक है, तो चौदह हो गया। तो चौदह जो हो गया इसका क्या हो गया आंसर हो गया चौदह मीटर। देखिए आसानी से आ सकता है। इसके बाद फिर हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में, फोर्टी सिक्स में आप देखिए, फोर्टी सिक्स में क्या है क्वेश्चन। फोर्टी सिक्स में आप ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को कि यहाँ पे बोला कि आठ, ये भी एक टफ क्वेश्चन है, है ना। ये जो क्लास, ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्लास टेंथ के लेवल का, नाइन टेन के लेवल का क्वेश्चन है, इतना टफ क्वेश्चन है। यहाँ पे आप समझिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे बोला गया है क्या ना कि इतना मीटर, इस आठ मीटर लंबी, छः मीटर ऊंची और बाईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर मोटी दीवार बनाना है आपको, है ना। तो उसमें ईंटें चाहिए, जबकि ईंट का माप इतना दिया हुआ है, तो कितने ईंटों की आवश्यकता होगी आपको निकालना है। ये तो बहुत ही हाईली क्वेश्चन दिया हुआ है, लेकिन हम इसको बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। देखिए यहाँ पे कैसे करेंगे, बहुत ही आसान है। क्या करते हैं आप, दीवार का टोटल जो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है, मतलब आयतन है, ठीक है, उसको आप क्या कीजिए, देखिए यहाँ पे आठ मीटर है, इसको सेंटीमीटर कन्वर्ट करने के लिए आठ सौ कर देंगे। इसके आप फिर छः मीटर है, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए छः सौ कर देंगे। ये तो सेंटीमीटर में ही है, इसको ऐसे ही रहने देते हैं। उसके बाद नीचे में जो है ये पच्चीस लिख देते हैं, एक ईंट का जो आयतन है उसको, उसके बाद ये सेंटीमीटर में ही है, ग्यारह पॉइंट दो पाँच ये हो गया, और यहाँ पे छः, देखिए अब ये भी सेंटीमीटर हो गया, ये भी सेंटीमीटर हो गया, तो आसानी से कट जाएगा। ये पॉइंट है यहाँ पे, देखिए यहाँ पॉइंट है, तो यहाँ पॉइंट डाल के आप जीरो बैठा दीजिए, देखिए पॉइंट के बाद यहाँ पे दो हो गया, यहाँ पे भी दो डिजिट हो गया। अब इसको हम आसानी से दो बार में काट सकते हैं, दो बार में कट गया। इसके बाद, इसके बाद आप देखिए, इसके बाद जो है आपका, आप कैसे कैसे काटिएगा इसको, ये छः से ये कट गया, छः से एक सौ बार में कट गया ये, है ना। आप पच्चीस से ये कट जाएगा चार बार में। आप सबको गुना कर दिए, देखिए चार दूना चार दूना आठ हो गया, आठ अट्ठी चौंसठ हो गया, चौंसठ और दो जीरो यहाँ पे आ गया चौंसठ सौ। देखिए चौंसठ सौ आंसर है। तो इस तरह से आप आसानी से जो है वो क्वेश्चन को बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर इसमें क्या बोला गया है, फोर्टी सेवन में बोला गया है कि आप गंतव्य स्थान पर, हम अपने गंतव्य स्थान पर साढ़े चार घंटे यात्रा करने के पश्चात दो पैंतालीस पी एम पर पहुँचे। हमने यात्रा कितने बजे प्रारंभ की थी? तो आप दो पैंतालीस जो है पी एम दिया हुआ ना, पी एम है, तो आप इसको चौबीस घंटे वाले घड़ी में कन्वर्ट कीजिए। दो, दो कितना बजे हो गया, बारह तेरह चौदह हो गया, मतलब ये चौदह पैंतालीस आप इसको लिख सकते हैं। चौदह पैंतालीस लिख दें, इसमें साढ़े चार घंटा मतलब चार तीस जो है वो आप इसमें क्या कर दीजिए, घटा दीजिए, बैक जाइए, ठीक है। तो बैक जाइएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए इसमें पाँच हो गया, इसमें एक हो गया और इसमें आपका दस हो गया, दस पैंतालीस, ठीक है, दस पैंतालीस तो ये आपका सुबह में आ जाएगा, ठीक है। तो दस पैंतालीस, दस पंद्रह, सॉरी दस पंद्रह क्या हो गया, सुबह में हो गया, तो ये आपका सी नंबर आंसर जो है वो हो गया। फिर देखिए यहाँ पे क्वेश्चन जो है वो फोर्टी एट में क्या बोला है, छः सौ चालीस का अभाज्य गुणन खंडन, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो छः सौ चालीस का अभाज्य गुणन खंडन करना, तो आपको यहाँ पे क्या कीजिएगा, दो से इसको भाग दिया, दो तीन छः हो गया, दो दूना चार ये हो गया, और उसके बाद फिर आप इसको दो से भाग दीजिए, दो एक का दो हो गया, दो छः बारह, जीरो हो गया, दो अट्ठे सोलह हो गया, इसके बाद दो चौके आठ हो गया, फिर आपका दो बीस से सौ हो गया, दो दहा के, फिर दो पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, सात जो है वो दो है और एक पाँच है, सात दो और एक पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः सात, देखिए यहाँ पे सात दो है और जो है वो एक पाँच है। इस तरह से आपका आंसर क्या हो गया इसमें, डी नंबर हो गया। इसके बाद हम आते हैं देखिए क्वेश्चन नंबर 49 में, ठीक है। 49 में क्या क्वेश्चन पूछा गया है, इसमें बोला गया है कि कितने वर्षों में 1200 रुपये की राशि पाँच प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से अठारह सौ रुपये हो जाएगी। मतलब ये मूलधन है और ये अठारह सौ रुपया जो है वो मिश्रधन है। तो ब्याज कितना हो गया, ब्याज जो हो गया वो आपका छः सौ रुपये हो गया। ब्याज हो गया कितना, छः सौ रुपये। आपको क्या निकालना है, कितने वर्षों में समय निकालना, तो ब्याज इस समय का सूत्र क्या होता है, समय का सूत्र जो होता है वो होता है ब्याज गुना सौ बटा मूलधन कितना है बारह सौ और दर कितना है पाँच प्रतिशत, ठीक है। देखिए फार्मूला यूज़ कीजिए आप, देखिए बहुत ही आसान से कर सकते हैं। ये देखिए छः दूना बारह डायरेक्ट कर गया ये, उसके बाद फिर पाँच से इसको काट देते हैं और दो से इसको काट देते हैं, दो दहा के बीस, तो कितना हो गया आपका दस। देखिए दस आंसर है, बहुत ही आसानी से आप इसको बना सकते हैं। इसके बाद फिर देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन है पचास नंबर में, ठीक है, पचास नंबर में जो क्वेश्चन है इसको आप कैसे बनाइएगा, ध्यान से आप देखिएगा और video पे बने रहिए, क्योंकि जब तक आप video पे बने रहेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि ये क्वेश्चन बनाते कैसे हैं और कैसे बनता है, पूरा नंबर कैसे ला सकते हैं। आपको video पे बने रहना पड़ेगा। देखिए पचास नंबर है, ये फिफ्टी नंबर में देखिए एक सौ चालीस पॉइंट सात पाँच सात पाँच और जीरो पॉइंट, ये मल्टीप्लाई इसको करना है बहुत ही आसान। देखिए कोई भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई तो इतना ही होगा, तो आप क्या लिखते देखिए एक सौ चालीस पचहत्तर लिख दिए है ना। अब यहाँ पे दो जीरो दो डिजिट है, यहाँ दो डिजिट, तो चार संख्या, ठीक है। तो चार संख्या के पहले आपको जो है वो क्या करना है, एक दो तीन चार, यहाँ पे दशमलव आ जाएगा, ठीक है। अब ऐसा आंसर देखिए किस में है, ऐसा आंसर जो है आपका ये वाला जो सी नंबर है, यहाँ पे सी नंबर में है। तो इस तरह से देखिए क्या है ना कि 10 क्वेश्चन जो मैंने बनाया, 10 क्वेश्चन जब बनाते हैं तो समझ लीजिए कि 10 क्वेश्चन अगर हम परफेक्टली पूरा बना देते हैं तो आपको कितना फ़ायदा होगा। और एक एक नंबर से जो है आप, क्योंकि मैथ में ही जो है वो स्टूडेंट जो होते ज़्यादा फेल करते हैं, मैथ की वजह से ही फेल करते हैं। अब यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन को, ठीक है, इस क्वेश्चन में आप क्या कीजिएगा, देखिए यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, इस क्वेश्चन में 51 में क्या बोला गया है, 51 क्वेश्चन नंबर में बोला गया है कि सात अंकों की, सात अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, सात अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी आपका nine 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 nine. आप इसको कितना बार लिख दीजिए, सात बार लिख दिया। चार अंकों की सबसे छोटी संख्या का अंतर बोला है, अंतर मतलब आपको घटाना है, तो चार अंकों की, चार अंकों की मतलब एक दो तीन चार, ऐसा हो गया चार अंक। अब इसको क्या करना, घटा देना। बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पे, ये नाइन, उसके बाद फिर यहाँ पे नाइन, यहाँ पे नाइन, यहाँ पे कितना हो गया आठ हो गया, यहाँ नौ, यहाँ नौ, यहाँ नौ। देखिए आंसर क्या है, ये आंसर है ना, बहुत आसान ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। इसके बाद फिर देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन को छः अंकों की बड़ी से बड़ी तथा पाँच अंकों की बड़ी संख्या का अंतर। अब देखिए छः अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, तो फिर वैसे ही आप कीजिए कि जी ये जो है आपका एक दो तीन छः हो गया, उसके पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, पाँच अंकों की सबसे बड़ी इधर से लिखना चालू कीजिए, ठीक है, ऐसे लिखिएगा तो आप आसानी से जो है इसको बना सकते हैं। फिर इसको घटा दीजिए, जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, जीरो हो गया, जीरो हो गया, जीरो हो गया और यहाँ पे नाइन हो गया। बहुत ही आसान। देखिए क्वेश्चन नंबर जो ऑप्शन नंबर डी है उसमें आसानी से आपका जो है वो आंसर आ जाएगा, ठीक है। 53 में देखिए, 53 में क्या है, निम्नलिखित में से कौन जो है वो 25 के बराबर नहीं है। तो आप इसमें हर एक चीज़ को चेक कीजिए। देखिए चार से इसको भाग देंगे तो 25 हो जाएगा, 50 में 25 घटा देंगे तो 25 हो गया, ये तो नहीं हो, ये तो सही है, मतलब यहाँ बराबर नहीं है पूछा है, ठीक है। तो ये तो 25 के बराबर है। यहाँ पे देखिए इसको इसको करते हैं तो 5 आएगा और 20 में 5 25 हो गया। यहाँ पे आप देखिए पाँच दूना दस हो गया, दस दस बीस हो गया और बीस में पाँच पच्चीस हो गया, मतलब ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी जो है वो उसका सही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरह का क्वेश्चन जो है वो हम आसानी से बना सकते हैं। तो video जो है वो बहुत ज़्यादा लंबा हो जा रहा है और क्वेश्चन भी बचे हुए हैं, तो यहाँ पे देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन, और जो कुछ क्वेश्चन अगर बचे बच जाएंगे तो मैं उन्हें नेक्स्ट video में करवा दूंगा। और चलिए आज इतना ही करते हैं। अब कुछ क्वेश्चन जो है वो मैं नेक्स्ट video में बताऊंगा, आपका कुछ क्वेश्चन बचे हुए हैं, आप नेक्स्ट video में इसका वेट कीजिए। 54, 55, 56, 57, 58, 59, ये मतलब कुछ क्वेश्चन 1 2 3 4 5 6 7 क्वेश्चन, ठीक है, सेवन क्वेश्चन जो है वो बच गए हैं। ये सेवन क्वेश्चन मैं नेक्स्ट video में जो है वो करवा दूंगा किस तरह से इसको बनाते हैं। लेकिन जितना भी मैंने क्वेश्चन बताया इस पर आप ध्यान रखिए, video को आप अच्छी तरह से वॉच कीजिए, मैंने कैसे उसको बनाया है, आप इसको रिवीजन करते रहिए। ये क्वेश्चन तो आएंगे नहीं, फिर भी आप प्रैक्टिस के लिए आप प्रैक्टिस इसको कर सकते हैं। तो चलिए एक छोटा सा video था, आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए चैनल को। Okay, thanks for watching my video.